Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएँगे गाजर, मूली और गोभी का अचार, जो कि बनाने में बहुत ही सरल है और खाने में अचार बहुत ही शानदार लगता है। आप इस अचार को एक बार बनाकर सालों साल इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। तो कई बार होता है ना कि जैसे गाजर, मूली और गोभी का अचार खराब हो जाता है तो ये अचार बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। कुछ इस तरीके से आज हम इसे बनाने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। तो फ्रेंड्स, गाजर, मूली और गोभी का अचार बनाने के लिए सबसे पहले आपको गाजर, मूली और गोभी की क्वांटिटी डिसाइड करनी है। जितनी गोभी ले रहे हैं आप उतना ही गाजर ले और उतनी ही मूली ले। तो बेसिकली तीनों चीज़ों की क्वांटिटी आप बराबर रखेंगे ना तो रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है। और साथ में कुछ हरी मिर्ची है, इसे भी हम इसमें डालेंगे। तो मैंने तीनों चीज़ों को वॉश करके बहुत अच्छे से और इन्हें छील कर इन्हें कट कर लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे दो टेबल स्पून नमक और अच्छे से मिला देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने दो टेबल स्पून नमक डाला है, एक टेबल स्पून हल्दी का पाउडर डाला है। मेरी सब्जियों की जो क्वांटिटी है वह डेढ़ के जी मैंने लिया है। तीनों सब्जियों को मैंने आधा आधा किलो लिया है। दूसरा, सब्जियों को बराबर टुकड़ों में कट किया है। और तीसरा, जब सब्ज़ी आप कट कर रहे हैं उन्हें बहुत अच्छे से वॉश करें, मिट्टी वगैरह नहीं होनी चाहिए, गेहूँ का आटा बिल्कुल भी आसपास नहीं होना चाहिए। अगर गेहूँ का आटा या मैदा या बेसन कुछ भी आसपास हुआ तो आपका अचार खराब होने के चांसेस हो जाते हैं। तो सारी सब्जियों को आपस में मिलाकर इसमें नमक और हल्दी मिला दीजिए। और ये जो प्रोसेस आप करते हैं ये रात में लगभग आठ या नौ बजे करिए। इससे ये होगा कि रात भर आपके अचार को मैरिनेट होने का टाइम मिलेगा और आपका जो अचार है उसमें नमक और हल्दी का फ्लेवर जाएगा, जिसकी वजह से आपके अचार की सेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अचार को रात में नौ दस बजे के करीब इसको मैरिनेट करके रखा था और सुबह मैंने इसको आठ बजे के करीब चेक किया है। अचार अच्छे से मैरिनेट हो गया है और ये देखिए इस तरीके से पानी आपको अचार में दिखेगा। अब आपको क्या करना है कि जो अचार है इसकी फांके जो हैं इनको किसी बर्तन में फैला लें या फिर किसी कपड़े पे फैला लें। और अगर धूप है तो धूप में सुखाइए। इस तरीके से पानी आपको दिखेगा, पानी फेंकना है। तो अगर आपके घर आंगन में धूप आती है तो धूप में सुखाएं, नहीं तो इसे पंखे में तीन चार घंटे सुखाना है आपको। अब फ्रेंड्स, ये जो अचार है अगर पंखे के नीचे सुखा रहे हैं तो चार से पाँच घंटे लग जाएँगे। धूप में दो घंटे ही सुखाएँ। ऐसे हाथ से दबाकर देखिए, अगर आपके हाथ पे पानी नहीं है, मॉइस्चर नहीं है, इट मीन्स ये परफेक्ट है। और शेप भी इसकी एज इट इज़ दिखेगी आपको, सुकड़ा हुआ नहीं होना चाहिए अचार। कई बार अचार इतना सूख जाता है कि वो सुकुड़ जाता है, तो फाँके सिकुड़नी नहीं चाहिए, नहीं तो अचार अच्छा नहीं बनेगा। अचार हमारा कम्प्लीटली रेडी है। तो इसे बनाने के लिए अब हम भूनेंगे मसाले। ये जो मसाले हैं यहाँ पर सबसे पहले लिया है मैंने टू टेबल स्पून फेनल सीड्स यानी कि सौंफ का दाना। तो ये मैंने टू टेबल स्पून लिया है। खाना खाने वाली दो चम्मच लीजिएगा। डेढ़ के जी के हिसाब से मैं आपको मसालों का मेजरमेंट दे रही हूँ, इस बात का ध्यान रखें। थ्री टेबल स्पून लिया है मैंने यहाँ पर कोरिएंडर सीड्स यानी कि सूखा धनिया। तो जितनी सौंफ लेते हैं ना उससे एक चम्मच ज़्यादा लेना है आपको। और तीन टेबल स्पून लेंगे इसमें राई। तो यहाँ पर ये राई है, राई दिखने में बारीक होती है, आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे सरसों का दाना ही होता है, लेकिन साइज में काफ़ी पतली होती है, बारीक होती है और ये पीले कलर का भी आता है, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। सरसों का दाना नहीं यूज़ करना है।
एक टेबल स्पून जीरा है, एक टेबल स्पून लिया है मैंने फेनुग्रिक सीड्स यानी कि मेथी दाना, एक टेबल स्पून क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा। सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से लो फ्लेम पर भूनना है और ये हरी मिर्चें जो मैंने 100 ग्राम ली है और अपनी पसंद के हिसाब से इन्हें कट कर लिया है। अब ये जो मसाले हैं इन्हें भूनना अनिवार्य है, भूनने से इनका नेचुरल ऑयल निकलेगा, आपके अचार की लाइफ ये बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। तो इसलिए इस मसाले को भूनिए लो फ्लेम पर ऑलमोस्ट दो मिनट। तो अचार के लिए मसाला भूनना कंपलसरी है, तभी अचार की जो लाइफ है वो लॉन्ग हो जाएगी। चार बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल बहुत अच्छे से गर्म करना है लो फ्लेम पर। अब मसाला ठंडा करने के बाद एक ब्लेंडिंग जार में डालें और इसमें डालना है वन टीस्पून हल्दी का पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर और एक चौथाई चम्मच हींग और एक टीस्पून इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर डालना टोटली ऑप्शनल है, आप अवॉइड भी कर सकते हैं। एक टेबल स्पून मैंने लिया है रेगुलर सॉल्ट, आप काला नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन्हें थोड़ा कोर्सली पीसिए, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इस बात का ध्यान रखें। अब ये जो तेल है इसको लो फ्लेम पर गर्म करना है धुआँ उठने तक, उसके बाद गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए। तो मैंने कोर्सली यहाँ पर मसाला पीस लिया है और इसको इस अचार में मिला देंगे। और ये जो अचार है इसके लिए जो मैंने मिर्चें ली हैं, सौ ग्राम ली हैं, आधा कप मैंने लिया है अभी विनेगर, वाइट विनेगर है ये। आप यहाँ पर काला वाला जो विनेगर होता है ना, गन्ने वाला, वह भी ले सकते हैं। आप जो है एप्पल विनेगर ले सकते हैं, जामुन का सिरका भी ले सकते हैं, नींबू का रस भी ले सकते हैं। आधा कप आपको डालना है। एक छोटा चम्मच डाला है मैंने इसमें नाइजेला सीड्स यानी कि कलौंजी, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्ची, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन ये भी टोटली ऑप्शनल है। अब जो है विनेगर वगैरह डालने के बाद अच्छे से मिला दें। अगर आप नींबू का रस डालते हैं तो वह भी आपको आधा कप डालना है, क्योंकि हमारे अचार की क्वांटिटी ज़्यादा है। सारी चीज़ें अच्छे से मिला दें। उसके बाद ये जो एक लेना है आपको कांच की बरनी, तो इस अचार को बनाने के लिए कांच की बरनी का ही यूज़ करें। और जो सरसों का तेल गर्म किया था ना, उसको ठंडा करने के बाद इसमें एक से दो चम्मच डालें और पूरे डब्बे में अच्छे से फैला लें। तो ये जो बोतल है आपको बिल्कुल इस प्रकार से ही रेडी करनी है। अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल, तो थोड़ा थोड़ा डालें। सरसों का तेल थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में डालिएगा, इसमें ज़रूरत के हिसाब से तेल डालेंगे पहले। इतना ही डालना है कि ये जो अचार है आपस में अच्छे से मिल जाए। तो ये देखिए मैंने अचार अच्छे से मिला दिया है। अब एक बात और आपको बहुत इंपॉर्टेंट है जो याद रखनी है इस अचार को बनाते हुए, जो हरी मिर्ची हमने ली है ना, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिए जितना भी आप खाते हैं तीखा हरी मिर्चें। लेकिन जो मिर्चें आपने यूज़ करनी है तो उनकी डंडी इस्तेमाल नहीं करनी है, मिर्चों की डंठल नहीं डालनी है। दूसरा, मिर्चों को धोने के बाद अच्छे से कपड़े से सुखा लें और उसके बाद अपनी पसंद की शेप इन्हें देकर आप कट कर सकते हैं। पानी नहीं होना चाहिए मिर्चों को कट करते हुए, ये ध्यान रखना है। अब ये अचार हो गया है रेडी एकदम। तो सारे मसाले मिलाने के बाद, तेल मिलाने के बाद आप देख सकते हैं कि तेल बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है। ऐसा नहीं करना कि तेल इसमें से बह रहा है तो अभी नहीं डालेंगे, बस अभी इतना डालें कि अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद एक कांच की बरनी ले लें आप। अब ये जो कांच की बरनी है इसमें हमने तेल डाला है सरसों का गर्म किया हुआ ठंडा करने के बाद।
आप इस कांच की बोतल को, अगर कोई पुरानी बोतल आप यूज़ करते हैं तो उस कांच की बोतल को गर्म खोलते हुए पानी में आप उबाल लें दो तीन मिनट और उसके बाद उसे धूप में सुखा लें, आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। आप इस कांच की बोतल में दो से तीन चम्मच विनेगर डालकर बोतल में घुमा लें, ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपका अचार जो है ना, इससे बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। कुल मिलाकर पानी के कोई ड्रॉप, गेहूँ का आटा, बेसन या फिर इस तरह की कोई भी चीज़ अचार के आसपास नहीं होनी चाहिए जब आप अचार बनाते हैं, क्योंकि ये सब्जियों का अचार है, बड़ी जल्दी ख़राब होने के चांसेस हो जाते हैं अगर आपने थोड़ी सी प्रिकॉशंस नहीं लिए थे। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अचार डालने के बाद डब्बे में इसको दबा दबा कर भरें। अचार में हवा नहीं होनी चाहिए। अचार को दबा दबा कर भरेंगे तो अचार में तेल भी कम लगेगा। अब अचार को बोतल में भरने के बाद सरसों का गर्म किया हुआ तेल जब ठंडा हो जाए तब इस बोतल में ऊपर से डालें, ज़्यादा ना डालें, थोड़ा ही डालें और उसके बाद ढक्कन लगाकर इस अचार को दो से तीन दिन धूप में रखें। धूप में रखने से आपके अचार की लाइफ भी बढ़ेगी और अचार बड़ी जल्दी खाने के लिए रेडी भी हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अचार में तेल हमने कितना कम डाला है। तो अचार बिल्कुल रेडी हो गया है अभी। अभी आपको इसे धूप में रखना है। जब आप इसे धूप में रखने जाते हैं तो ये जो ढक्कन है ये निकाल दें और इसकी जगह कॉटन का कपड़ा बाँध दें। और जब आप अचार को धूप में रखते हैं तो सुबह अगर आप रखते हैं तो शाम के टाइम बोतल को अच्छे से हिला दें।